तो वो तज़ावीज वो मश्रे को करते वंग्द किन चीजों को करने है और इनेको पहला पॉइंट ट्रय कुनिया उक्ट खिम दिपस च्यों पैस पेसज को स्किम के तझाना इंवडिक सिरि तरह देख के आगे निकल जाना है श्किम की तज्वीज आम तोर पे जो रीडिंग पैसेज का रीडिंग का वेस्टन होता है इंगले सेक्षिन पर दी जाते हैं तो वहां तो दुरूस्त होती है क्यों को लंबा पैरा होता है और उसकी बहुत डीप को डीप अंडरस्टेंडिंग की जरूर आइडिया अबाउट दी आर्गोमेंट ये काफी नहीं कि आपको अलका सा अंदाजा हो जाए कि वो क्या दलीले पेश कर रहे हैं नहीं यू मस्ट पी अबल तो अनलाइज इस वेरी केरफुली आपको इस काबल होना चाहिए कि आप पूरी इख्तियात के साथ जो है वो और पूरे समझधारी के साथ उसका जो है वो फैसला कर सकेंगे दूसरा पॉइंट यू मस्ट फाइंड दी कन्कूलूजन अफ दी आर्गोमेंट विच दी आउथर क्लेम्स तू है रीच्ड तैट मोस्ट कॉमन सिच्वेशन आर एस फालोज के ये देखना कि आर्गोमेंट जो अक्सर क्या होगा आखरी जो जो लाइन है उस पैसेज की वो कन्कूलूजन को जाहर कर रही होगी ओफन स्टार्टिंग भाई वर्ड सच एस इस तरह के अलफाज के साथ जैनि हकायक बताने के बाद क्या कहेगा देरफोर दस हैंस कांजिक्वेंट ली तो ये अलफाज कन्कूलूजन इस फर्स संटेंस अफ दी पैसेज फालोड बाई दी सपोर्टिंग एविडट्स ये भी हो सकता है कि पहले ही वो कन्कूलूजन दे दे और फिर उसकी सपोर्ट में एविडट्स दे तो उसमें फिर क्या करेगा वह जुमला बोलेगा उससे पहले ना कुछ द दे ले रहे उसके आटमा तीसरा स्टायल ऑकेजिनली बाई उकादी कन्कूलूजन इस नाट प्रेजन इन दी पैसेज पैसेज में कन्कूलूजन लिखा ही नहीं होता इन देस केस दी क्वेस्टन आस्ट यूड़टिफाई दी कन्कूलूजन वहाँ पर सवाल आप से प्रेज़े के बताओ जी इसका नतीजा क्या है अगला पॉइंट पे पर्टिकुलर अटेंशन तू सिगनल वर्ड्स जो सिगनल वर्ड्स हैं उन पे खास तोर पे दियान दें वहीं सिगनल वर्ड्स क्या होते हैं ऐसे अलफाज जो किसी खास चीज की निशान देही कर रहे होता है सिगनल हम क्या कहते हैं रुक जो आप इšारे पे लोग लुक्द से देखबाल के तो इसी तरह से अलफाज भी सिगनल देते हैं या आगे जो आने मिली बात है क्या तल्लक है तो उन आर्फाज पर बड़ी त efendim यहाई इसने example दी कि वो कहता है for this reason इस वजह से तो गोया वजह बियान की जा रही है hence hence का लफज आ गया तो इसका अगली बात है कि जो उपर वाली बात है उसका नचोड निकाल रहा है नतीजा निकाल रहा है आल्दो अगर्चे तो अगर्चे का आल्दो का मतलब यह हुआ कि जो पिछली बात है और जो अगली बात है दोनों एक जैसी नहीं है वो एक ऐसी अभकिकत बताने जा रहा है आल्दो के बाद जो पिछली से मुख्तलिफ है तो उसके लिए क्या वो बोलेगा आल्दो बोलेगा बट लेकिन तो लेकिन भी क्या बताता है कि पीछे वाली बात से हटके एक बात आने वाली है एक्सेप्ट सिवाए तो यह एक्सेप्शन आने वाली है यह वो बात है जो पिछली जिस पे अपलाई नहीं होती है और in contrast कि इस पीछली बात के बिलकुल उld बात आने वाली है Nevertheless अब इसका मतलब है कि यह इसके बावजूद यानी अगली हकीकत के बावजूद या पिछली हकीकत के बावजूद ऐसा है तो वहान क्या लफ़स इस तुमालोगा Nevertheless unlike इस जीसा नहीं है तो ये अल्फाज आपको खबरदार कर रहे हैं कि आगे क्या होने बाद है तो ये चांद अल्फाज यहां लिखे हैं और भी बहुत से अल्फाज हैं अगर आप आर्गुमेंट की